Maa Ki Baatein, स्वामी अरूपानन्द से वार्तालाप। जयराम बाटी में प्रथम दर्शन 1 फरवरी 1907, शिव चतुर्दशी की पूर्व तृतीया, प्रातः प्रायः साढ़े आठ बजे। वरदा मामा ने आकर खबर दी, माँ बुला रही हैं। घर के भीतर जाकर देखता हूँ, माँ अपने कमरे के भीतर ही दरवाजे पर खड़ी हो राह देख रही हैं। प्रणाम करते ही उन्होंने पूछा, कहाँ से आए हो? मैंने जिले का नाम बतलाया। माँ, लगता है अब ठाकुर की बातों को लेकर ही रह रहे हो। मैंने इस बात का कोई उत्तर नहीं दिया। बातचीत मानो पूर्व परिचित की भांति हो रही है। वह स्नेह भरी दृष्टि मुझे अब भी स्मरण हो आ रही है। माँ, क्या तुम कायस्थ हो? मेरा सारा शरीर शीतकाल के कारण गर्म चादर से ढका हुआ था। मैं, हाँ। माँ, तुम लोग कितने भाई हो? मैं, चार। माँ, बैठो, जलपान करो। यह कह उन्होंने स्वयं बरामदे में आसनी बिछा दी और रात की लूची और गुड़ का प्रसाद एक कटोरी में ले आई। पिछले दिन तारकेश्वर से पैदल चलकर आया था। शाम को देशड़ा पहुंचा था। साथ में देशड़ा का एक लड़का था, गोविंद राय का बड़ा लड़का। उसके साथ हरिपाल स्टेशन में परिचय हुआ था। रात में उसके घर रुका था। माँ ने यह सब सुना और मेरे खाने के बाद बोली, नहाना मत, बहुत दूर पैदल चलकर आए हो। फिर एक पान दिया। दोपहर में ठाकुर का भोग होते ही उन्होंने मुझे बुला भेजा और सबसे पहले खाना खिलाया। वे स्वयं ही शाल के पत्ते में सब्जी भात आदि परोस गईं। मैं माँ के कमरे के बरामदे में बैठा खा रहा था। खाते समय माँ ने कहा, देखो, पेट भरकर खाना। खाने के बाद पान दिया। शाम को तीन चार बजे घर के भीतर जाकर देखता हूँ, माँ आटा गूंद रही है। अपने कमरे के बरामदे के दक्षिण पश्चिम कोने में पूर्व की ओर पैर लंबा करके बैठी है। पास में ही छोटा सा चूल्हा है। शाम को लूची, तरकारी आदि वहीं पर तैयार की जाती है। मुझे देखकर माँ ने पूछा, क्या चाहिए? मैं, तुमसे बात करनी है। माँ, क्या बात, बैठो। यह कहकर उन्होंने बैठने के लिए आसन ही दी। मैं, माँ, ठाकुर को सब यह जो पूर्ण ब्रह्म सनातन कहते हैं, तुम क्या कहती हो? माँ, हाँ, वे मेरे पूर्ण ब्रह्म सनातन हैं। मेरे कहने पर मैंने कहा, वैसे तो प्रत्येक स्त्री के लिए ही उसका पति पूर्ण ब्रह्म सनातन है, मैं उस दृष्टि से नहीं पूछ रहा हूँ। माँ, हाँ, वे पूर्ण ब्रह्म सनातन हैं, पति रूप में भी और ऐसे भी। तब मेरे मन में आया, वे पूर्ण ब्रह्म होने से तो माँ स्वयं जगदम्बा हुई, जैसे सीताराम, राधा कृष्ण एक दूसरे से अभिन्न है। मैं भी यही विश्वास लेकर माँ के दर्शनों को गया था। मैंने पूछा, तब फिर तुमको यह जो एक साधारण स्त्री के समान रोटी बेलते देख रहा हूँ, यह सब क्या है? क्या माया है? माँ, माया नहीं तो और क्या? माया न होने से मेरी ऐसी दशा क्यों होती? वैकुंठ में मैं नारायण के पास लक्ष्मी होकर रहती।